परिचय आप एक उद्ध्यान में सेर कर रहे हैं उद्ध्यान वर्गाकार आकरिती का है उद्ध्यान का प्रतिक किनारा 250 मीटर लंबा है आपने उद्ध्यान के पांच चक्का लगाए और घर लोट गए आपकी माता यह जानना चाहती है कि आपने कितने मीटर सेर की है क्या आप बता सकते हैं यहां आपको परिमाप के बारे में जाननी की जरूरत है इस पार्ट में हम लोग परिमाप के बारे में विस्तार से अध्यान करेंगे उद्धेशे इस पार्ट के अंद में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे परिमाप को परिभाशित करना वर्ग के परिमाप की गणना करना आयत के परिमाप की गणना करना अन्य नियमित आकृतियों के परिमाप की गणना करना परिमाप क्या है? आईए आपकी माताजी के प्रश्न का उत्तर दें आपने कितने मीटर सेर की? प्रतेक चक्कर में आपने उद्ध्यान के चार किनारे पूरे तै किये पार्क वर्गाकार है इसलिए इसके सभी किनारे समान लंबाई के होंगे अताहा एक चक्कर में आपने 250 जमा 250 जमा 250 मीटर या 1000 मीटर टै किये इस प्रकार पांच चक्कर में पांच कुणा 1000 मीटर या 5000 मीटर अथवा 5 किलो मीटर अब आप अपनी माता के प्रश्न का उत्तर देने के लिए तैयार हैं इसकी गणना में हमने परिमाप के तथि की मदद ली इस प्रकार हमने जाना कि किसी बंद विमिय आकरिती का परिमाप उसके बाहरी किनारों की कुल लंबाई के बराबर होता है परिमाप क्या है? यहां हम किसी आकृती के परिमाप ग्याद करने के लिए एक बहुती सरल तक्नी की मदद लेंगे एक बंद जया मितिक आकृती लेते हैं जैसे की वृताकार, वर्गाकार, आयताकार या त्रिभुजाकार इत्यादी अब एक धागे को ली गई आकृती के चारों किनारों से इस तरह से लपेट लें कि धागा धीला ना रहे अब धागे की उस लंबाई को जो आकृती के साथ लपेटी गई है माप लेते हैं इस प्रकार धागे की मापी गई लंबाई उस आकृती का परिमाप होगा परिमाप की गणना कैसे करें? अब आप समझ गए होंगे कि परिमाप का क्या मतलब होता है अब हम एक पंच भुझ के परिमाप की गणना करने की कोशिश करते हैं अब तक हमने देखा कि किसी जयामितिय आकरिती का परिमाप उसके सभी बाहरी भुझाओं वा किनारों की कुल लंबाई के बराबर होता है पंच भुझ पंच भुझाओं वाली एक बंद जयामितिक आकरिती होती है माना की पंच भुझ के बाहरी किनारों AB, BC, CD, DE एवं EA की लंबाई क्रमशा 4 cm, 5 cm, 3 cm, 3 cm एवं 4 cm है अताहा पंच भुझ का परिमाप होगा 4 जमा 5, जमा 3, जमा 3, जमा 4 जो के बराबर है 19 cm के आयत का परिमाप अब हम आयत के परिमाप की गणना करते हैं आयत एक चार भुझाओं वाली बंद जयामितिय आकरिती है जिसकी संभुख भुझाएं समान होती है इसलिए आयत का परिमाप दो गुणा लंबाई जमा दो गुणा चौड़ाई के बराबर होता है हम इसे थोड़ी सरल भाशा में यूं कह सकते हैं कि आयत का परिमाप दो गुणी लंबाई एवं दो गुणी चौड़ाई के योग के बराबर होता है हम एक आयताकार खेत के चारों और बनी क्यारियों में फूल लगाना चाहते हैं जिसकी लंबाई 800 मीटर तथा चौड़ाई 500 मीटर है इस प्रकार फूलों के दोरा कुल तै की गई दूरी ग्याद करें फूलों द्वारा कुल तै की गई दूरी हम आयताकार खेत के परिमाप को ग्यात करके प्राप्त कर सकते हैं आयताकार खेत का परिमाप 2600 मीटर है अताहा फूलों द्वारा कुल तै की गई दूरी 2600 मीटर है वर्ग का परिमाप अब हम वर्ग के परिमाप का सूत्र निकालने की कोशिश करते हैं आप पहले ही पढ़ चुके हैं कि वर्ग की चारों भुजाएं समान लंबाई की होती हैं इसलिए वर्ग का परिमाप चार गुणा इसकी भुजाई के लंबाई के बराबर होता है आप टेबल मेट के चारों किनारों पर जाला लगाना चाहते हैं जिसके प्रते किनारे की लंबाई 5 सेंटिमीटर है अब आवशक जालर की लंबाई की गणना करें आवशक मगजी की लंबाई वर्गाकार टेबल मेट के परिमाप के बराबर होगी चुंकि वर्गाकार टेवलमेट का परिमाप 20 सेंटीमीटर है अता आवशक जालर की कुल लंबाई 20 सेंटीमीटर होगी आत्म मूलियांकन बच्चो अब वक्त है आपकी समझ का दिये हुए विकल्प में से सही विकल्प चिन कर क्रमा अनुसार बक्सों में भरे नियमित आकरिती का परिमाप ऐसी आकरिती जिसकी सभी भुजाएं समान लंबाई की हो एवं सभी कोन समान माप के हो नियमित आकरिती कहलाती है वर्ग पून रूप से एक नियमित आकरिती का उधारन है एक और नियमित आकरिती का उधारण एक संभाहु त्रिभुज है जिसकी तीनों भुजाएं समान लंबाई की होती है। 9 सेंटीमीटर के बरावर होगा। एक समशट भुज का परिमाप 6 गुणा 1 भुजा की लंबाई होती है। हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। किसी दूई विमिये बंद आकरिती का परिमाप उसके बहरी किनारों की कुल लंबाई के बराबर होता है। किसी जयामितिक आकरिती का परिमाप उसके सभी भुजाओं की कुल लंबाई के बराबर होता है। आयत का परिमाप बराबर दो लंबाई जमां चौडाई होता है, वर्ग का परिमाप बराबर चार गुणा एक भुजा की लंबाई होता है, संभाहु तिर्भुच का परिमाप तीन गुणा एक भुजा की लंबाई होता है, आकृति जिसकी सभी भुजाएं एवं कोन समान के हो नियमित बंद आगरिती कहलाती है